नमस्कार आप देख रहे हैं सिटी नियूज मुजफर पुड और मैरी आप सभी का स्वागत करती हूँ चली करते हैं शिरवात आज की मुख्य खबरों के साथ हेडलाइन की प्रायोजक है चुन्निलाल मेगा मॉल जिलापुलिस प्रशाशन और नगई निगम द्वारा गाता कंबल शा मजार पर की गई चादर पोशी एईस को लेकर जिलादिकारी में समर्नाले सभाकक्ष में बतादिकारियों के साथ की बैठक और जिन्स कंपनी के अधिकारियों ने नकली जिन्स बेचने वाले दुकानों में की चापे मारी तो ये थी आजकी मुखे खबरे अब खबरे विस्तार से जिलापुलिस प्रशाशन ने गाजे बाजे के साथ दाता कंबल शाह मजार में चादर पोशी की कि अधिक बाजे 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 भाजे भाजे ने वाले में प्रमंच के साथ चादतों ये बाजे के सा तो ये जाताया से दाता कंबल्शा के सालानह उडश के मौके पर सरकारी चादरपोशी की रस्म अधा की गई 1903 से शुरू हुई सरकारी चादरपोशी की परंपरा का निर्वहन किया गया सरकारी चादरपोशी को देखने के लिए पहले से ही अपकत मन्दों की भीर खड़ी मिली सरकारी चादर के बुलंद दर्वाजा के समीप पहुँचने से पहले ही आम लोगों के द्वारा की जा रही चादर पोशी रोग दी गई मजार परीशर में मौजूद लोग सरकारी चादर पोशी के इंतसार में बेकरार नजर आए चादर को छूने वद चूमने के लिए लोग बेकरार रहे चादर के मजार के अंदर पहुँचने के बाद मुख्य द्वार को बंद कर दिया गया सज्जादा नशी ने चादर पोशी की रश्म अदा कराई एवं सामोई दुआ की इस दौरान जिला राज एवं देश में अमन सुकून एवं तरक्की की दुआ की गई इससे पुर्व आदर्श नगर थाने से SSP राकेश कुमार ने चादर जुलुस को रवाना किया इस दौरान हम्द नात मनक कबत के साथ भक्ती गीत ने मोहौल को खुश गवार बना दिया चादर पोशी में नगर DSP रागव द्याल, DSP पश्चमी अभिशेक आनंद, नगरवा अहियापुर थानेदार, जिला शानती समीती सदस्य पाले खान, जौक्टर एम राजु नैयर, शेहनवाज हुसैन उर्फ नौशाद, मुहमद इकबाल एहमद, केपी पपो आदी शाम आज उसी का आयोजन किया गया था, अभी नगर थाना से चादर निकली है, और चान तक मजार पे पहुंचे गी, वहाँ पर मैं और डियम साब भी रहेंगे, और वहाँ पर चादर चढ़ाएगे, लोगों में समिर्थी बना रहे, मुझफर पुर जीला में सभी लोग स्वांती से रहें, सुपरवा करें, इसी कावना के साथ, उसके समय में जीला पुलिस के तरफ से टाउन थाना से चादर निकलता है, और ये चादर जाकर दादा कमल सा के मजार पर चादर पोसिग की जाती है, उसी करब में हम लोग जाना रिवाज है कि नगर ठाने से चादर चरती है, जो सरकारी चादर कहलाती है, और ये यहां से चल कर आपको दाता कमबवशार रहमतुल्हाले के मदार शरीफ पर आज के दिन छो बज के दस मुनिट पर चरहाई जाएगी, जो परशासन ही चरहेगा, उसमें परशासन के जो सारे पदा अधिकारी, बढ़िये पदा अधिकारी से लेके कनिये पदा अधिकारी तक उपरस्ती चरहते हैं, अखिर क्या वाक्या थी जो ठाने नगर ठाने के द्वारा 120 से चरह चरहेगा, देखिए इसके लिए आपको समय देना होगा, हम बुकलेट दे देंगे, उस पर ही एगा, तो पूरी कहानी समझ में आगी कि वीटिस गौवर्मेंट में क्या हादसा हुआ, और वीटिस गौवर्मेंट ने शुरुआत इसकी की, और उसके बाद ये परंपरा वहां से चल परी, जो आज तक चल गई नगर निगम प्रशाशन द्वारा दाता कंबल शाह मजार पर चादर पोशी की गई, हजरत दाता कंबल शाह रहमत तुल्ला अलेह के पक्की सराय स्थित मजार शरीफ पर बुदवार को नगर निगम की ओर से सरकारी चादर पोशी की गई, इस अवसर पर नगर निगम के अ जहां मेर एवं डिप्टी मेर के द्वारा मजार शरीफ पर गुल पोशी और चादर पोशी की गई इस अवसर पर वहां मौजूद लोगों ने शहर में खुशाली शांती की दुआ मांगी इससे पहले महापौर निर्मला साहू, उप महापौर मुनालिसा, नगर आयुक्त नवीन कुमार वाट पारशद अभिमन्यू चोहान, राजीव कुमार पिंकू संजे केजरिवाल अमित रंजन, इनामुल हक, नगर निगम कामगार यूनियन के अध्यक्ष अशोक राय, नूर आलम आदी ने निगम कार्याले में पूजा अर्चना की, उसके बाद दाता कंबल शाह के मजार पर चादर पोशी के लिए मेर उप मेर नगर आयुक्त और अपर नगर आयुक्त के साथ कई निगम कर्मी बैंड बाजे के साथ बाबा के दरबार में पहुँच कर चादर जनता सभी समीदाओं की जनता के लिए मैं उपर वाल से प्रातना करूँगी कि वो हमेशाए खुश रहें, सुख शम्रिद हैं और भगवान उनको धन्य धान से पड़िपूर्ण रखे और वो रोग मुट मुट रहे, ऐसी मेरी प्रातना है, धन्यवाद AES को लेकर जिलादिकारी ने समर्णाले के सभाकक्ष में आलादिकारियों के साथ बैठक की AES को लेकर जिलाप्रशाशन अलर्ट है, इस वर्ष जिलाप्रशाशन जिरो दिट पॉलिसी पर काम कर रही है प्रते देन डियम प्रणफ कुमार के नेतरितु में जिलाप्रशन प्रखंड स्तरिये पदाधिकारियों के साथ बैठक कर दिशर निर्देश दिये जा रहे है इसे के तद बुद्वार को AES चमकी बुखार पर प्रभावी नियंतरण और इलाज को लेकर जिलास्तरिये AES-JE कोर कमीटी की कलेक्टरेट की सभगार में बैठक हुई इसमें डियम ने विभिन विभागों और कमीचियों के कारियों की समिक्षा की साथ ही AES को लेकर गठित AES एवं प्रत्यक्ष कारवाई विंग और पॉलिसे विंग समेथ सभी विंग के कार एवं दायत्व के बारे में विस्त्र जानकारी दी डियम ने सभी स्तरों पर दवा इलाज और उपकर्णों की उपलब्धता तथा परिक्षन की जानकारी ली डियम ने कहा कि AES चमके बुखार पर प्रभावी नियंत्रन के मद्य नजर बनाई गई कार योजना को धरातल पर उतारने के लिए जिला प्रशाशन कटी बद्ध है और उन्होंने बताया कि सभी प्रखंडों को चिनहित कर वीडियो वन के माध्यम से चमके बुखार से बचाव के लिए प्रचार प्रशार किये जा रहे हैं इसके साथ ही आंगन बारी केंद्रों पर बच्चों की लिस्टिंग कर आशा कर्मियों को बच्चों के देखभाल की जिम्मवारी दी गई है जिला प्रशाशन द्वारा दाता कंबल शाह मजार पर चड़ाई जाने वाली चादर को कई वर्षों से बनाते आ रहे हैं अबुलकलाम इस वक्त हम मवजूद हैं मुझपरपुर के आदर्स नगर थाना पर जहां पर हर साल शावाना उर्ष के दिन चादर चड़ाई जाती है बाबा की मजार पर और चादर का जो निर्मान करते हैं आईए हम उनके साथ बाच्चित करते हैं कितनी कुछ परिशानियों का सामना करना परता है और क्या क्या इस चादर में मैटेरियल लगता है सबसे पहले बहुत-बहुत स्वागत है आपका सिटीनूजने परिषानिया का शामना करना पड़ता है इस चादर को बनाने में और कितना स्रमय लगता है इस चादर को आपको पूरी तरह तैयार करने में एक महीना लग जाता है और मटेरियल मैं जाकरके पठना से लाता हूँ और यहां सब काम तयार हो जाता है तो मैं टेलर मास्टर से मैं इसको सिलवाता हूँ और तब जाकर कि थानव पर मैं पेश करता हूँ मेरा नाम अबूल कराम, कनहुली विसुन्दत, बेला रोड में मेरा मकान है क्या क्या मैटेरियल का इस्तमाल करते हैं, इतनी खुबसूरत चादर आपने बनाई है, क्या क्या मैटेरियल इसमें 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 मूती लगता है, सितारा लगता है, एस्टार लगता है, बहुत सारे धागे लगते हैं, उससे ये तयार होता है हर तरह का जो है इसे material जो है लगता है जो कहा नहीं जा सकता है जहां पर जो जगुरत परती है वहां पर जो है मैं लगाता हूँ काफि सुन्दर आपनी चादर पे वेलवेट का कपरा भी लगा रख भाँ लाते हैं वो भी बाहर से लाते हैं न हआ या हूँ मुझफफर पूर्ही से जो dire मैं कपरा लेता हूँ जो मुझफर पूर टाबर के पास दुकान है उसमें लेता हूँ उसके बाद जो है साहिब से बात करके काम ले जाता हूँ कपरा और बाहर से लाते हैं और इस बार जो चादर जो बनी है वो 17,551 रुपी में बनी है यह चादर कितना दिन में तयार कर दिये हैं इतनी खुबसूरत चादर को आप यह तयार करने में एक महीना लग गिया है एक महीना लग गिया है अकेले तयार कर दिये हैं या कोई परिवार के और भी लोग सहयोग करते हैं नहीं हम अकेले तयार किये हैं हम खुद चादर जो है नमधार से करता हूं लगभग 50-55 बड़ों से यह मैं चादर का काम करता हूँ चादर एफिस। बनाते हैंना के छोछ पूश्र की जाती counties और उना है कि उन्होंने बटाया कि चादर को नकी चादर की दिमान जो है अजमेश सरीफ इनकी अजमेश सरीफ दिल्ली अब तक के लिए बने रहे हिसी टेनी उस्ट के साथ मैं अपने शोईग रॉषन के साथ विकाज गौस्वामी मुजपार पूर नासिक में चाकू गोद कर मार दिये गए गुलाम रब्बानी का शव गाउं में जैसे ही पोचा, पूरे इलाके में मातम चागया जिले के एक युवा की महराश्ट्र के नासिक में हत्या कर देने का मामलास सामने आया है जिसके बाद मृतक के गाउं में मातम पसर गया है मृतक गुलाम रबानी नासिक में पंचर की दुकान चलाता था जहां उसकी हत्या कर दी गई है सक्राथाना शेत्र के रूपन पट्टी गाउं के अनवर अली का 25 वर्षी बेटा गुलाम रबानी नासिक में रहता था जहां उसकी पंचर की दुकान थी अचानक सूचना मिली की 29 अप्रेल को कुछ लोगों ने गुलाम की चाकू मार कर हत्या कर दी है परिवार के लोगों का कहना है कि गुलाम की किसी से दुश्मनी नहीं थी बृतक के भाई जिलानी ने बताया कि उन्हें उनके एक परिचित ने कॉल करके सूचना दी जिसके बाद आनन फानन में वो वहां गए स्थानी थाना में मामला भी दर्स कराया है बृतक गुलाम शादी शुदा है और उनके दो छोटे छोटे बच्चे भी है हत्या के घटना से परिवार के लोग सदमे में हैं बुद्वार की सुबा शव नासिक से लाया गया हमारे जनकारे मिली हमारे बच्चा ने फून किया हमारे पास नौ बजे क्यों समय नमाज पर रहे थे नमाज पर करके निकले यह घट में हमको अगाख हुआ कि भाई इसकी घटना होगी है कितने तरीके बता हुए है उन्टीज तरीक शनी वाब था नौ बजे हमें पता चला यह हम इतीक सो फोन पर गी है उन्टेंडे के बाद को है कि तुम्हीं आज गारी पकर लो वहां से यह वी बाहरे था दूसरे जगा था यह वहां से गारी पकर के तब भाई के पास गया लड़का लड़का क्या नाम है उनका महम्मद गुलाम रभाने कितना उमर होगा उनका पचीछ-चबिस शादी हो चुगी है बच्चे भी है उनका परिवार कहां रहता है वह अकेले वहां रहता है अब पहले कभी उन्होंने कुछ बताया था कि किसी से दुश्मनी वगरा कु क्या लगता है अगर किसी के साथ अगर ऐसा होता है तो सक्के दारे पर ही लोग कहता है कि दुश्मनी से मारा एक और व्यक्ति नशा खुरानी गिरो का शिकार बन गया अखारा घाट रोड में बेहोशी की हालत में मिला मुझजफरपुड में इन दिनों नशा खुरानी गिरो का अतंक दिन प्रति दिन बढ़ता ही जा रहा है तैजर मामला नगर थाना शियतर के जीडी मदर के समीब का है जहां बेहोशी की हालत में एक युवक्त पढ़ा हुआ मिला स्थानिय लोगों ने डैल 112 की टीम को इसकी सूचना दी जिसके बाद घटना स्थल पर पहुँची पुलिस टीम ने युवक को इलाज के लिए मुझफरपुड सदर अस्पताल में भढ़ती कराया है युवक के पैचान थाना शेत्र के ही कमपनी बाग निवासी सोनु कुमार के रूप में हुई है बताय जा रहा है कि युवक तिरपाल की दुकान में काम करता है मामले की जानकारी देते हुए युवक के भाई राहुल ने बताया कि आज सुबा सोनु निकला था वहीं कुछ समय बाद डायल 112 की टीम के द्वारा उसके भाई की बेहोश होने की सूचना दी गई इसके बाद आनन फानन में सदर अस्पताल में पहुँचा जहां उसके भाई का इलाज चल रहा है किताबों का विशाल संग्रा और तीस वर्षों से आपकी सेवा करता आ रहा है फॉर्म समराड किताब किंग ब्रांच वन जो की एक नए अंदास में दीपक मार्केट के सामने थाना चौक मोती जील रोड में खुल गया है प्रपराइटर शिवजी शह के नेत्रितु में यहां UPSC, BPSC, NDA, SSC, BED, Railway, Engineering, Medical, Polytechnic, IIT, TET, IBPS, State Bank, SENA, Police एवं, Metric, Intersternatak के गिस्पेपर के अलावे धार्मिक कथा के साथ क्लास वन से पीजी तक के सारे बुक यहां उपलब्ध है सभे प्रकाशनों के किताब का विशाल संग्रा है नए किताब पर 5 से 65 प्रतिशत का स्पेशल डिसकाउंट दिया जा रहा है तो देर मत कीजिए एक बार हमारे यहां अवश्य पधारे हमारा पता है फॉर्म सम्राट किताब किंग ब्रांच वन दीपक मार्केट के सामने मोधी जील रोड और दूसरा ब्रांच अगोरिया बाजार रामदयालू रोड जेनित पेट्रॉट्म के बगल में कॉन्तक अस अन 933-49-00-337 620-3529-231 776-9746-17 बाजार से सस्ता सबसे अच्छा चुन्मी लाल मेगा मौल मुझजफरपुर में भी धूम मचाने के लिए आ गया है शादी ववा के लिए है लेंगे की सबसे बड़ी कलेक्शन दुलहन के मन को भाई यहां की ब्राइडल हैंगा चुन्मी हम सभी का खयाल रखते हुए परिधारों की पूरी रेंज एक ही छत के नीचे उतारे हैं वो भी आपके बजट में माल्टी नेशनल ब्रैंड से लेकर लो रेंज तक की ब्रैंडों की बहतरीन कलेक्शन के साथ सारियों का अनंतसंसार समेटे हुए हैं दोले राजा के लिए भी सूट और सेरवानी की लाजबाब रेंज मेंस्वेर की भी ब्रैंडिट कलेक्शन के साथ लो रेंज की भी है भरमार बच्चों का भी हमने खयाल रखा है इसलिए सभी ब्रैंडों का रेंज उतारा है तो एक बार हमारे यहां अवश्य पधारे अपने सपनों के आशिया को दे एक नई पहचान माभवानी डेक और प्रावेट लिमिटेट के साथ जो है ऑथराइज डिस्ट्रिब्यूटर ओफ कजारिया देश की मिट्टी से बनी टाइल से देश को बनाते हैं और जहां मिलती है सभी प्रकार के इंडियन और संग्रे माभवानी डेक और प्रावेट लिमिटेड मतलब अ कम्प्लीट फ्लोर सेलीशन्स न्यू जीरो माइल दादर रोड मुझफरपुर कॉल डबल नाई थी फोर सेवन पाई री ट्री ट्रिपल वान सुनते हो जी मुझफरपुर शेहर में ऐसा रेस्टुरेंट खुला है जोकि खाने के में पोर्ट में नॉन्वेज और विज लेने पर आपको नान और तंदूरी रोटी फ्री देगा अरे यहां क्या का रही हो ऐसा कौन सा रेस्टुरेंट खुला है होटल ग्रैन पोर्ट रेस्टुरेंट जोकि छाटा चौक सिर्थ दामू चौक रोड में है यह रेस्टुरेंट शेहर में पहली बार ऐसा ओफर लेकर आया है हाँ तो एक बार हम लोग अपने परिवार के साथ जरूर चलते हैं और इस ओफर से हमारे जेट के पैसे भी बचेंगे हाँ तो चलिए ना अपने परिवार के साथ और आप लोग भी जाएए होटल ग्रैंट पोर्ट रेस्टुरेंट में और अपने पैसे को दरूर बचाएं इसके अलावे इस रेस्टुरेंट में जन्न दिन या सभी प्रकार की शादी समारों के लिए बैंकेट हॉल उपलब्थ है हमारा पता है दामू चौक रोड नियर माई स्थान मंदिल छादा चौक मुझजफर पुट अपनी स्वात से लोगों में विश्वास बना चुका सरयग अंस्खित भगवान भोजनाले आप लोगों की डिमांट पर अब नए अंदाज में धमाका मचाने आ गया है श्री रगुनात महराज की प्रतिष्ठान भारत जल्पान की सेवा अब उन्ही के प्रतिष्ठान भगवान भोजनाले में दी जा रही है मसाला डोसा, छोले भटूरे, पाउ भाजी के साथ-साथ मिठाई की सभी रेंज उपलब्ध है इसके अलावे खाने और नाश्ते का भी उत्तम प्रबन है अत्याधूनिक बैठने की व्यवस्था के साथ-साथ साथ साथ सफाई का भी खयाल रखा गया है वर्दे पार्टी हो, यह स्मॉल पार्टी हो, यह शारी समारों हो सभी के मिठाई और पनीर का ओडर भी लिया जाता है तो एक बार हमारे यहां अवश्य बथा रहे भगवान भोजनाले, सरयय गंच नव्युवक समीती के समीब हमारा मोबाइल नंबर है 9829-1100 ब्रे के बाद आप तमाम दर्शकों का एक बार फिर से स्वागत है चले रोप करते हैं अने खबरों की ओर टौफी खरीदने पहुँचे दुकान पर बदमाश लूट लिये दुकानदार के गहने और कैश जिले में सदर थाना शेत्र के सहजानन्द कॉलिनी में बाइक सवार अपराधियों ने एक किराना दुकान पर टौफी खरीदने के बहाने पहुचे और फिर करली लूट पाथ मामले के जानकारी देते हुए पिरता चंद्रकला देवी ने बताया कि उनक्या किराने की दुकान है बेटा खाना खाने गया था इसी तोरान वो दुकान पर बैट गई थी तब ही एक बाइक से दो युवक आय और बोले चौफी लेनी है जब मैं पीछे गुमी तब तक दुकान के अंदर प्रवेश कर गये और गले से सोने की चैन और काउंटर में रखे कैश लेकर भाग निकले वहीं दूसरा अपराधी चिलाने पर बोला कि गोली मार दू तो मैं दर कर चुप हो गई तब तक दोनों फरार हो गए इस घटना के बाद पूरे इलाके में हड़कंप मच गई है वहीं अपराधियों की पूरी करतूद सीसी टीवी में कैद हो गई है सूचना के बाद मौके पर पहुँची सदर्थाना पुलिस जाच पड़ताल में जिट गई है करके भागा जब कुछे हम रगे तब तक यहां गिर गया गिर कर फिर उठ करके वहां रोट पर चला गया हम दोरते हुए गया लेकिन कोई जंता उसको पकड़ा नहीं उचाला गया कितने आद्मी थे दो था एक उजले कपड़े पहने हुए थे लाल कपड़े लाल कपड़ा वला चोड़ी किया वलेका भागा और उजला कपड़ा पहां करके उधर में भूमे हुए था आप आठी था बैठा उसके पर फ्रार हो गया हम उसको नहीं पक्तिने बज़े के विकारियों ने नकली जीन्स बेच रहे दुकानों पर पुलिस के साथ छापे मारी की है। दुकांडार 300-400 रुपे की जीन्स को ब्रैंडेट बताकर ग्राहकों को 1000 रुपे में बेचा करता था। छापे मारी के लिए दिल्ली से पहुँचे ब्रैंड प्रोटेक्शन के परविंदर सिंग ने बताया कि सूचना दी गई थी कि स्पार्की के नाम पर जुप्लिकेट जी अब इस सपिटेश्ट नहीं नहीं दिया है कुछ कपड़ा आया है उपने जाचे कर रहा है उसका जैसे होगा उस तरह आवेदन देगा तखरवाई होगा वारी जो पहले इन्वस्टिट्रीस टीम है उन्होंने सूचना दे ती कि कुछ दुकान दान नकली माल बेचने सपा क्पानी का नुक्सान में कंपनी की रापोरेशन खराब होती है सबंखसान होता है कोई वाधन अभी रुकी है उस पार में आपको सारी तेल देंगे पहले हो लें देजी पिर वापको पूरी यह तकान जब किया है या या एक पूरी कोशित रेगी अगर वो नहीं समझ पाएंगे तो फिर देखा जाएगा नहीं देप आएंगे तो फिर उन पर कारवाई की जाएगा रामद्यालो स्टेशन के समीप हुई गटना में पिरित परिवारों से मिलने पहुची डिप्टी मेश जुक्तर मोनालिसा इसी के तहट आज डिप्टी मेयर डौक्टर मोनालिसा और वाड़ पार्षद ने पिरत परिवार से मिलकर हाल चाल जाना और उनकी मदद की इस अवसर पर वाड़ पार्षदों के द्वारा खाने पीने की समान के साथ साथ आर्थिक मदद भी की गई इस दोरान जिप्टी मेर डॉक्टर मोनालिसा ने बताया कि नगर निगम की ओर से पानी के टैंकर और खाने पीने की वेवस्था की गई है वहीं घायल रक्तियों पर नगर निगम नजर बनाए रखी है सभी लोगों का इलाज SKMCH में चल रहा है पिरत परिवार को हर तरह की मदद की जाएगी स्वास्त कर्मे डॉक्टर उपेंद्र चौधरी के सेवा निवरित होने पर करमचारियों ने विदाई दी जीला अभी रक्षा पदाधिकारी डॉक्टर उपेन चौधरी के सेवा निर्वित थोने परभुधवार को सदर अस्पताल में उनके सम्मान में विदाई समारों सर समान समारों का आयोजन किया गया। इस विदाई समारों में सदर अस्पताल के सीवील सर्जन समेट सभी डॉक्टर वपदादिकारी सामिल रहे। इस दरान डॉक्टर उपेंद चौधरी को माला पहना कर एवं सौल ओढाकर समानित किया गया। सभी लोगों ने उनके उजबल भविस की कामना की। मौके पर सीवील सर्जन डॉक्टर यूसी शर्मा ने कहा कि डॉक्टर उपेंद चौधरी के 30 सप्रेल को सेवा निर्वित हो गया। सर्फ पर इटार्मेंट है 70 तरड़े एक्स्टेंशन का मुझे भरोसा है कि एक्स्टेंशन मादा प्याजप्ते के अंदर में चिख्थी आ जानी चाहिए। अगर आप सेवा निवित हो रहे हैं। मन्यारी तरांश्यत्र के चकी भग्की गाउं की रहने वाली महिला ने SSP को ग्यापन दे कर नियाई की गुहार लगाई। उस्टा होकर जगनाथ राय, परमोद राय, गजंद राय समेत पूरा परिवार लाठी डंटे से लैस होकर सोनिया देवी की पिटाई कर दी। इसमें सोनिया देवी नीरज कुमार बुरी तरग हायल हो गए। इस मामले में मन्यारी थाना में आवेदन दे कर जगनाथ राय समेत पूरा परिवार पर मारपिट की पात्मी की दर्ज कराई गई है। लेकिन अब तक उन लोगों की गिफ्तारी नहीं हुई है। इससे नराज सोनिया देवी ने SSP से मिल कर सभी आरोपियों के गिफ्तारी की मान की है। क्या बोलत परिवार परिवार प्रकुषाय। सब्सक्राइब ऐसे समीन ले आए उसाइब बोले कि जाए ये करवाई होगा हमने तीस तारीक को भड़ पे इथे हमारा साथ मारपीट किया गया प्रोशी के द्वारा और तिस तारीक को सामें साथ भज़ ठाना में अबनेरे ठाना शित में आवेदन दिये मनेरी में वहां पर जगरनाथ रहा है, परमोद रहा है, गजंदर रहा है, सुधान सुक्मार, ये सब परोशी ही हैं, उनके दर्वाजे पे हमारा गायब उनके चला गया था, उनका गहुम खा गया था, इसी कहना नय वकालक खाना में भारतिय समर्थक पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष ने पार्टी के विस्तार को लेकर कारे समीती की बैठक की भारतिय सार्थक पार्टी के प्रदेश अध्यक शुधीर कुमार ओजा की ओर से बुद्वार को नया वकालत खाना चैंबर के नमबर 68 में पार्टी के कारेकार्णी की बैठक बुलाए गई इसमें राष्ट्री अध्यक रामेश्वर कुमार महतो उर्फ पपु चोहान के निर्देशा अनुसार प्रदेश संगठन का विस्तार किया गया इसमें प्रदेश अध्यक सुधीर कुमार ओजा ने कहा की हमारी पार्टी कारेकरताओं की पार्टी होगी हमारी पाठी 40% आबादी वाले अतिपिछडा समाज की हक और हुकूक के लिए शंगर्ष करेगी साथे बिहार प्रदेश के शंगठन में 90% अतिपिछडों को जगा दी गई है और 2024 के लोग सभा चुनाव में हमारी पाठी 90% हिस्सेदारी अतिपिछडों को देने के लिए कृत संकल्पित है जो आने वाले समय में पता चलेगा वहीं सुधीर कुमार ओजा ने संगठन की घोशना करते हुए बताया कि बिहार प्रदेश का संगठन बन चुका है जिसमें 5 प्रदेश उपाध्यक्ष, 3 महा सचीव, 3 सचीव एवं चंदन कुमार को युवा प्रकोस्ट, राजु कुमार चौधरी को किसान प्रकोस्ट, लक्षमी कुमार चौहान को महिला प्रकोस्ट का प्रदेश अध्यक्ष बनाने के साथ साथ सभी जिलों के जिला अध अध्यक्षों एवं महानगर अध्यक्षों का भी गठन कर लिया गया है जिसके सुची प्रदेश अध्यक्ष के द्वारा जारी की गई है आज क्या प्रेस कोंफरेंस का मुख मुद्दा है कि भारतिय सार्थक पार्टी के राष्टी अध्यक्ष मानी रामेसर कुमार पुर्फ प्रदेश का अध्यक्ष निक्त किया गया और साथ ही निर्देश दिया गया कि जल से जल शंगठन का भिष्टार कर और इनको सुची सौप दें तो आज हमने जो प्रेश बारता के लिए बुलाया आप लोगो को उसमें पूरे बिहार में सभी जीलों में जीला अध्यक्ष का हमने घुसना कर दिया है जिसके सुची आप लोगो दहेंगे इसके साथ ही परदेश कमीटी में पाँंच परदेश बाध्यक्ष के साथ साथ तीन महा सचीव और पाँंच सचीव के साथ साथ परकोष्ट के अध्यक्षों की भी घुसनार में कर रहा हूं जिसमें चंदन कुमार को जुवा परकोष्ट, राजु कुमार चौधरी जिसान परकोष्ट, लच्मी कुमारी चोहान महीला परकोष्ट के अधर्फ़ पनाई गई है सबसे महत्पुन बात यह है कि हम लोग के पाटी का या सोच है कि नुनिया बिंद बिलदार के साथ अती पिछरों को अधिक से अधिक भागिदारी देना तो मैं बता दूं कि जो मैं संगठन का विस्तार किया हूँ जो सूची मैं आपके सामने रख रहा हूँ उसमें 90 परतिसत अती पिछरों को संगठन में भागिदारी हमने दी है आगे आने वाले चुनाओं में भी हम लोग का यही सोच है कि अधिक से अधिक भागिदारी उनको लोग सवार विधान सवा में हम लोग देंगे और इसके साथ ही पार्टी का कार्चक्रम पूरे बिहार में हर जिला में दोरा होगा और प्रदूशन नियंतरन को लेकर जिलादिकारी ने समर्णाले सभाकक्ष में जिले के समबंदित पदादिकारीों के साथ एहम बैठक की प्रदूशन नियंतरन जाच केंदर को काईसिल करने का भी निर्देश दिया गया परिवन पदादिकारी को नियंतर रूप से लगतार अभियान चलाने का निर्देश मिला इससे ओवर लोडिंग पर दूशर में कमी आ सके वही होटल और होस्पीटल की अपनी नीजी पार्किंग वेवस्था सुनिश्चित करने को कहा गया ज़ाधुर्द इससो एंडिश्चित एंवार्मेंट का जो ड्राफ्ट है उसके रिगार्डिंग बैठक थी दीमसर की अद्यक्स्ता में इसमें जो है ड्राफ्ट डिस्टिक इंवार्मेंट प्लन ढगा गया था पुरे मुझा पर्पोर डिस्टिक के लिए उसमें एक हम ए आगे आने वालों दिनों में जो पुड़े गुजपपरपूर को एक सस्टेनेबल डेवलाप्मेंट के डिरेक्शन में जहां पी वो पॉलिशन फ्री हो, क्लीन इन्वार्मेंट हो, इस डिरेक्शन पे हम इसको आगे बढ़ा सकेंगे, इसमें सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, एर पॉलिशन, वाटर पॉलिशन, नॉइस पॉलिशन, इंडस्टियल वेस्ट, सी वेस्ट पॉलिशन, सभी को कंट्रोल करते हैं, एक कॉम्प्रिहेंसिव प्लान जो है, इस डिस्टिक इंवर्मेंट प्लान में बताया गया था, और उसी के बारे में हमनें सभी कंसरन से फीडबैक लेने के लिए ये मीटिंग आयुजित की थी और इस पे काफी फूटफूल डिसकेशन हुआ है और ये ड्राफ्ट जो है फाइनल करके हमें फिर आगे स्टेट पॉलिशन कंट्रोल बोड को फिर बीजना है खबरों का सलसला यहीं होता है समाप्त अब मुझे और मेरी पूरी न्यूस टीम को दीजे इजासत कल फिर मिलेंगे आप से शेहर की तमाम खबरों के साथ